स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Massab ki Pathshala में। इस वीडियो में हम देखेंगे कि udise plus 2023-24 में आपको Teacher Module पर कैसे काम करना है, नए अध्यापक को कैसे जोड़ना है, या जो अंतर्जनपदीय ट्रांसफ़र में अध्यापक चले गए उनको कैसे डिलीट करना है। अगर नाम, डेट ऑफ बर्थ या अन्य डिटेल गलत है तो यू आई डी ए आई से वेरिफिकेशन फील्ड आ रहा है तो उसको कैसे सही करना है। तो वन बाई वन देखते हैं। Dot G O V dot in search करना है। इसके बाद में आपको log in for all modules पे जाना है और Teacher Module पे जाना है। यूडाइस कोड होगा और पासवर्ड आपको आपके मोबाइल पे जो आया होगा यूडाइस से वो दर्ज करना है। और हमने लॉगिन किया। देखिए यहाँ पे click here to open teacher DCF to fill the data. अब देखिए ये चार टीचर दिख रहे हैं। अब देखिए जैसे अंतर्जनपदीय में कोई टीचर चले गए हैं तो उनको कैसे डिलीट करना है। जैसे मान लीजिए मुझे ये टीचर डिलीट करना है तो डिलीट ऑप्शन पे जाएंगे हम, सेलेक्ट रीजन करेंगे, due to retirement, transfer, shifted to another school. तो हमने ये सिलेक्ट किया। यहाँ पे remarks, left in inter district transfer. अब last date in service school, जैसे मान लीजिए इनकी है जुलाई, 5 जुलाई 2023। यहाँ पे करेंगे हम left school. Are you sure to send the particular teacher to drop box, इसमें आपको कंफर्म करना है। अब देखिए ये टीचर आ रहे हैं, वेरिफिकेशन Aadhaar from U I D I fail हो गया है, error Aadhaar name gender date of birth mismatched. तो यहाँ पे हम जनरल प्रोफाइल में जाएंगे और सारी चीज़ें सही करेंगे करेंगे। यहाँ पे क्या है, name of the teacher capital letter में दूसरा है लेकिन आधार में दूसरा है। तो शादी के बाद में मान लीजिए बदल गया है और आधार में दूसरा है, तो हम उसको चेंज करेंगे और इसको वेरीफाई करवाएंगे। हमने इसको अपडेट कर दिया, नेक्स्ट किया, फिर नेक्स्ट किया और अपडेट किया।
देखिए इसमें whether having ICT training knowledge to conduct remote learning classes, यहाँ तक पुराना है। Whether capable of handling digital devices and video conferencing applications, mobile, laptop, smart boards, desktop, projectors. तो ये क्वेश्चन आगे बढ़ गया है। हर एक टीचर में ये आपको अपडेट करना है, पुराने टीचर हैं तो, और इसको अपडेट कर देंगे। अब ये अपडेट हो गया। अब हमें verify Aadhaar from U I D A I करना है। अब देखिए ये वेरीफाई हो गया, तो हमारा जो डिटेल गलत था वो हमने सही कर दिया। ये पहला टीचर हमारा कंप्लीटेड आ गया और दूसरे टीचर का देखिए इनकम्प्लीट आ रहा है, तो इसमें भी हम जनरल प्रोफाइल में जाएंगे। यहाँ पे कोई गड़बड़ी है तो यहाँ पे कर देंगे उसको, और नहीं है तो आप अपडेट करते जाइए, नेक्स्ट करते जाइए। अब इसमें भी देखिए वही सेम क्वेश्चन है, उसको हमने अपडेट कर दिया और ये कंप्लीटेड हो गया। ऐसे ही तीसरे टीचर का करेंगे। अगर आपने आधार कार्ड या और भी चीज़ें नहीं की हैं उसमें पहले से अपडेट, तो उसको आधार नंबर वगैरह जो डिटेल बची है उसको करते जाएंगे और अपडेट करते जाएंगे। ये अपडेट कर दिया, अपडेट। देखिए ये तीन टीचर हो गए। अब मुझे एक टीचर को और add करना है। आपको डिलीट बता दिया, UIDAI से अगर वेरिफिकेशन फेल्ड आया तो उसको सही करके UIDAI से वेरीफाई करना वो बता दिया। अब हमें नया टीचर add करना है तो कैसे add करेंगे, यहाँ पे जाएंगे स्कूल डैशबोर्ड पे। आपको देखिए एक टीचर डिलीट कर दिया था तो अब तीन टीचर दिख रहे हैं। अब हमें एक टीचर add करना है, तो इसके लिए हम जाएंगे यहाँ पे इंपोर्ट टीचर आ रहा होगा, तो इंपोर्ट टीचर पे जाएंगे। इसके बाद में देखिए टीचर का आपको नेशनल कोड चाहिए और डेट ऑफ बर्थ चाहिए। नेशनल कोड देखिए जिस विद्यालय से टीचर आया है वहाँ के आप UDISE पे लॉगिन कराइए, और UDISE पे लॉगिन कराने के बाद में आपको वहाँ पे national code, date of birth सारी चीज़ें दिख जाएंगी। तो वहाँ से आप टीचर को बोलिए जो अंतर्जनपदीय ट्रांसफ़र में आए हैं वो अपना नेशनल कोड लेके आपको देंगे। देखिए इस टाइप से होगा कि नेशनल कोड डाल दिया और डेट ऑफ बर्थ और गो किया। उसके बाद में नेशनल कोड आ जाएगा, स्कूल आईडी आ जाएगी, टीचर नेम आ जाएगा, date of birth, date of joining, date of relieving, teacher ID, सब चीज़ आ जाएंगी। अब देखिए इस टाइप से उस टीचर का वहाँ पे आ रहा होगा national teacher code, teacher name, state teacher code, gender, date of birth, joining in service, joining in present school, सब कुछ एवरीथिंग आ रहा होगा। अब आपको यहाँ पे करना है रिमार्क्स भरना है और date of joining in present school भरनी है। इसके बाद में आपको इंपोर्ट टीचर करना है। यहाँ पे हमने भर दिया remarks, inter district transfer from, जो भी डिस्ट्रिक्ट है उसका नाम लिख दिया और date of joining in present school. फिर इंपोर्ट टीचर किया। इंपोर्ट टीचर करने के बाद में देखिए do you want to restore teacher, तो आप रीस्टोर टीचर पे क्लिक करेंगे। इसके बाद में देखिए वो टीचर का पूरा डिटेल आ जाएगा यहाँ पे। अब आपको जनरल प्रोफाइल में जाना है, अपडेट कर देना है और अपॉइंटमेंट्स एंड ट्रेनिंग में जाना है, उसको अपडेट कर देना है, ट्रेनिंग्स एंड अदर डिटेल्स में जाना है और वहाँ पे एक क्वेश्चन पूछ रहा है जो कि सभी का पूछता है, नया क्वेश्चन है, whether capable of handling digital devices and video conferencing applications, mobile, laptop, smart boards, desktop, projectors, the use of computers. तो उसमें आपको जैसा भी टीचर की कैपेबिलिटी है येस और नो करना है और उसको अपडेट करना है। अब देखिए वो टीचर आ गया, अब ये चार टीचर हो गए। अब इसका वेरिफिकेशन भी कंप्लीटेड हो गया, सारे टीचर कंप्लीटेड कंप्लीटेड, चारों टीचर कंप्लीटेड दिखा रहे हैं। अब आपको फिर से स्कूल डैशबोर्ड पे जाना है। स्कूल डैशबोर्ड पे जाने के बाद में देखिए यहाँ पे टीचर आपको फोर दिखने लगे हैं, थ्री से फोर हो गए। Click here to mark complete, इस पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद में आपसे रिमार्क्स पूछेगा, तो रिमार्क्स में आपको लिख देना है all the information is correct as per my knowledge, और यहाँ पे टिक कर देना है और अपडेट स्टेटस कर देना है। यहाँ पे देखिए are you sure you want to update the status, तो आपको कंफर्म करना है। कंफर्म कर दिया। अब देखिए marked completed, overall status marked completed, तो अब आपका ये यूडाइस कंप्लीट हो गया। तो इस टाइप से आपको Teacher Module कंप्लीट कर लेना है। अगर आपको स्टूडेंट मॉड्यूल में कैसे प्रोग्रेशन एक्टिविटी करनी है, बच्चों को कैसे प्रमोट करना है या प्रोफाइल्स एंड फैसिलिटी कैसे कंप्लीट करनी है वो जानना है, तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहाँ से वो वीडियो की मदद से कंप्लीट कार्य कर सकते हैं। अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.